सुप्रभात बच्चों, आपकी एच के जी की टीचर मैं हिंदी कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। आज की तारीख है सत्रह चार दो हज़ार बीस, विषय हिंदी। और आप, आपको चाहिए ऐसी कॉपी जिसमें ऐसी लाइन बनी हुई हो, उसमें सबसे पहले सी डब्ल्यू लिखेंगे। सी डब्ल्यू का मतलब होता है क्लास वर्क। फिर आपको इन तीनों लाइन में H W H W H W लिखना है। एच डब्ल्यू का मतलब होता है होमवर्क। आज से हम हिंदी वर्णमाला लिखना शुरू करेंगे। तो आप अपने पास पुरानी कॉपी, पेंसिल और इरेजर साथ में रखिएगा। और अब जब आप एलकेजी में पढ़ते थे तो इन बड़ी लाइनों में लिखते थे, इन बड़ी लाइनों में। पर अब आपको इन छोटी लाइनों में, पतली लाइनों में लिखना सीखना है। तो सबसे पहले उसी में लिखेंगे तिरछी लाइन, खड़ी लाइन, एक गोला और दूसरा गोला। ये बन गया क। अब बनाएंगे ख। तिरछी लाइन, ग से गमला जैसा बना के गोल और यहाँ से नीचे गोल घुमाते हुए खड़ी लाइन और यहाँ से अंदर भी एक गोला बनेगा। ये बन गया ख। ख से खरगोश। अब आगे लिखेंगे ग से गमला। ग से गमला, खड़ी लाइन, गोल घुमा देंगे और ये खड़ी लाइन, ये बन गया ग। ग से गमला। अब लिखेंगे आगे घ से घर। एक गोला, फिर दूसरा गोला और खड़ी लाइन से जोड़ेंगे। ये बन गया घ से घर। अब लिखेंगे अंग खाली। अंग खाली क्योंकि ये किसी शब्द में प्रयोग नहीं, किसी शब्द इससे नहीं बनता है। अब लिखेंगे अंग खाली, ई बन, ई जैसा बनाते हुए, ड जैसा बनाते हुए इसमें डॉट लगाना है। ये बन गया अंग खाली। आगे लिखेंगे च से चम्मच, तिरछी लाइन, छोटी तिरछी लाइन और गोल घुमा के ऊपर खड़ी लाइन से जोड़ देंगे। ये बन गया च से चम्मच। अब आगे लिखेंगे छ से छतरी, एक गोला, दूसरा गोला और ये छोटा पूरा गोल बना के बंद करना है और यहाँ पे ऊपर छोटी लाइन बनानी है। ये बन गया छ से छतरी। अब आगे लिखेंगे ज से जहाज, गोल, फिर तिरछी लाइन और खड़ी लाइन को जोड़ेंगे। ये बन गया ज से जहाज़। आगे लिखेंगे ज से झंडा। छोटी खड़ी लाइन, ड से डमरू जैसा बना के उसको गोल घुमाना है। ये बन गया ई से इमली लिखते हैं वैसे, और फिर तिरछी लाइन और खड़ी लाइन से जोड़ देंगे। और आखिरी में है यह खाली, इसको गोल घुमाते हुए फिर तिरछी लाइन और खड़ी लाइन से जोड़ देंगे। ये बन गया य। अब आगे वापस पढ़ेंगे क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ। आप इन तीनों लाइन में लिख के प्रैक्टिस करना। धन्यवाद।